पुराने साहित्य को अगर हम पढ़ते हैं, उस समय में आज भी मैं दावे के साथ कह सकता हूं, देश की व्यवसायी नगरी मुंबई को महाराष्ट्र की सीमा के बहुत सारे नागरिक अभी तक मुंबई नहीं आए होंगे। देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को मैं बहुत दूर ना जाते हुए अगर इसकी 500 किलोमीटर की परिधि में एक गोलाकार बनाता हूं और उसमें से कितने लोग दिल्ली आए होंगे, उनमें से आधे से ज्यादा लोग दिल्ली नहीं आए होंगे। तब अनुमान करिए, अगर मैं एक उदाहरण उसकी कॉन्ट्रास्ट में आपके सामने समझने के लिए रखूं, आदि शंकराचार्य ने दक्षिण से जन्म हुए आदि शंकराचार्य <coughs> भारत की चारों दिशाओं में कम उम्र में, उस समय की, उस समय में कोई प्लेन तो नहीं था, कोई वंदे भारत एक्सप्रेस भी तो नहीं चल रहा था उन दिनों में, या उन दिनों में कोई हाईवे नहीं था कि सहज सुगम तरीके से हम एक हिस्से से दूसरे हिस्से को जा पाए। तब भी उस समय में उनकी भ्रमण हुई थी। जिनकी भ्रमण नहीं भी हुई थी, हमारे देश में जो ज्ञान की व्यवस्था रही होगी, किसी भी भाषा के साहित्य को आप उठा के देखिए, उस साहित्य में जो हजारों साल पहले लिखा गया, वैदिक काल से लिखा हुआ साहित्य को अगर हम गहराई से अनुध्यान करें, एक चीज की सिमिलैरिटी, एक चीज की समानता ध्यान में आती है, उसमें एक अखिल भारतीय और उससे जाके एक वैश्विक कल्पना ध्यान में आती है। वसुधैव कुटुंबकम की कल्पना अभी की तो नहीं है, हजारों साल पुरानी है, तब भी साहित्य में लिखा गया था। साहित्य बिना भाषा के नहीं हो सकता था। संस्कृति भाषा और साहित्य की दर्पण संस्कृति है। ये समूह को मिला के हम सभ्यता के नाम पे जानते हैं। भारत एक पुराना सभ्यता है, इसीलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति अभी तक 75 साल में, 75 साल तक हम लोगों की एक अप्रोच रही कि हम भारत में त्रिभाषी फॉर्मूला चलाते हैं। त्रिभाषी फॉर्मूला या पद्धति या प्रणाली यानी क्या ना, हमारी पठन प्रक्रिया में, पढ़ने की प्रक्रिया में कभी ना कभी हम तीन भाषाओं को, अपनी मातृभाषा, वैश्विक भाषा आज हम लोग भारत में ही मान लिए। मैं जिम्मेवारी के साथ ये कह रहा हूं, हम भारत में मान लिए English language is the global language. ये भारत की कुछ लोगों की धारणा है, शायद ऐसा नहीं है। Yes, English language is a international language, is a link language, is a language of trade and commerce. इसलिए भारत में आगे बढ़ना, आधुनिकता, विज्ञान, इसकी भाषा को हम लोगों ने इंग्लिश के साथ जोड़ा है। चलो इंग्लिश को भी हमने पढ़े, मातृभाषा पढ़े, इंग्लिश पढ़े और एक तीसरी भाषा को भी पढ़े। मैं इन दिनों में एक इंटरव्यू देने गया था कोई एक अखबार में। उस इंटरव्यू में मेरे को बार बार एक वरिष्ठ पत्रकार देश की पूछ रहे थे कि एनईपी की जो भाषा अप्रोच है, भाषा पॉलिसी वो क्या है। त्रिभाषी तो हमारे पास पहले था, कुछ राज्यों ने तीसरी भाषा को स्वीकार नहीं किया, यानी कोई अन्य दूसरे भारतीय भाषा को उन्होंने हिंदी की इंपोजिशन के नाम पे उसको स्वीकार नहीं किया। मित्रों, उस भ्रम में इस बार की राष्ट्रीय शिक्षा नीति नहीं रहा है। हम महत्व दे रहे किस भाषा में पढ़ाया जाएगा, कौन सी भाषा पढ़ाया जाएगा, ये विद्यार्थी की चॉइस के ऊपर है, कौन सी भाषा वो पढ़ेगा। हमें आपत्ति नहीं इंग्लिश पढ़ने में, कोई आपत्ति नहीं है, और हमें पढ़ना भी चाहिए। आज विश्व में मेडिकल साइंस में भारतीय मूल के लोगों की बहुत बड़ा योगदान है। दुनिया में अगर कोडर को हम आईटी की दुनिया में कंप्यूटिंग कोडर को, कोड लिखने वाले लोगों की अगर हम प्रोग्रामर्स को अगर हम कैलकुलेशन करेंगे, विश्व की एक तिहाई, one third of the coder are from India. हम तो कोई कोई एक इंटरनेशनल लैंग्वेज को पढ़ने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, ये स्टूडेंट्स की चॉइस के ऊपर है। लेकिन किस भाषा में पढ़ाया जाएगा, इसको राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने महत्व दिया है। जब तक हम अपने मातृभाषा में, अपने स्थानीय भाषा में, जिस भाषा को हमने पहली बार कहा, बच्चा ने पहली बार जिस भाषा को कहा या जिस भाषा को सुना, अगर उसकी मानसिक विकास पर्याप्त मात्रा में होने तक और उस भाषा में वो लिखता भी है, लिख, लिखता भी है और पढ़ता भी है, जिस भाषा को सुना, जिस भाषा को पहले कहा, अगर उस भाषा में वो लिखेगा और पढ़ेगा, तब उसकी मौलिक चिंतन में पूर्णता आएगी।
तब वो किसी भी भाषा में दक्षता ले सकता है। सुब्रमण्यम भारती जी को अगर तमिल भाषा में पारंगमता नहीं होता, अपने फूफा जी के घर आए थे बनारस रहने के लिए, कहाँ तमिलनाडु कहाँ बनारस, हिंदी साहित्य के वो महान कवि भी बने, स्वतंत्रता संग्राम में लोगों को प्रेरित करने का नेतृत्व किए। इसीलिए कर पाए क्योंकि समाज की वेदना, करुणा, समस्या, दुख उन्होंने ठीक से समझा। क्यों ठीक से समझा? वो तमिल भाषा में पारंगम थे। अभी अगर मैं उसको आज के समय में एक उदाहरण से जोड़ूं, इन दिनों में वर्ल्ड बैंक में हमारी भारत की एक योग्य व्यक्ति एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद में है, कृष्णमूर्ति जी। थोड़े दिन पहले तक वो भारत की चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे। उन्होंने अभी एक article Indian Times of India में लिखा है कि अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज में भी मास्टरी करना है तब आप जिस मातृभाषा के हो उस मातृभाषा में ही आपको पारंगम होना पड़ेगा, तब जाके आप पूरा विषय को, पूरा विषय को आप समझ पाओगे। इसलिए प्रधानमंत्री जी ने कहा है सभी भाषा राष्ट्रीय भाषा है। और ये जो 75 दिन के आने वाले दिनों में, और मैं इस विषय को कहने में, कहना क्या मैं जिम्मेवारी लेता हूं, मैं इन दिनों में उत्तराखंड की उत्तरकाशी जिले की कुछ बच्चों को मिला, टेहरी जिले के बच्चों को मिला, उत्तरकाशी के बारे में चर्चा हुई, टेहरी जिले के बच्चों को मिला। हमारे एनसीईआरटी के डायरेक्टर भी उत्तराखंड के हैं। जब मैं उनको बच्चों को मिला, उन्होंने मेरे को गुड इवनिंग सर, एक तो कंपटीशन लगता है, अभी बच्चों को पूछेंगे सब तो अपने मातृभाषा में कहीं बाहर जाएंगे सब कहेंगे गुड आफ्टरनून सर। ये कोर्स के हिस्सा बन गया सीबीएसई कोर्स में। तो स्टेट बोर्ड क्यों छोड़े भाई, सीबीएसई तो स्टैंडर्ड बेंचमार्क करता है, तो स्टेट बोर्ड भी उसमें लगे। मैं उसको पहले धीरे से पूछा उस गुड इवनिंग के बाद, भाई कौन सी बोर्ड के हो? लगभग 80% स्टेट बोर्ड के थे। मित्रों, कोई भी सभ्य, कोई भी बड़ा, कोई भी पावरफुल देश अपने मौलिक अंडरस्टैंडिंग को अगर क्लैरिटी डेवलप नहीं कर पाएगा तब वो विश्व में बड़ा नहीं हो सकता है। भारत को बड़ा, भारत बड़ा था, क्या कारण रहा होगा? चाइनीज परिव्राजक ह्वेनसांग भारत की कोने कोने पे आए थे, कोई आक्रांता नहीं थे। हम भारत में इन्वेजन की स्टोरी वेस्टर्न पार्ट से आए हुए लोगों से सुने थे। तुर्क आए, मुगल आए, शक आए, हून आए, यूरोपियंस आए, फरासी आए, लेकिन चाइना, हाँ, चंगेज खां आए थे। चंगेज खां भारत को जय करने के लिए आए थे, विश्व की आधे हिस्सा ले लिए तो भारत उनकी चपेट में आ गया होगा। ह्वेनसांग क्यों आए होंगे? भारत के ज्ञान को समझने के लिए आए होंगे। तो जो भारत की ज्ञान, मैं कभी-कभी सोचता हूं मीनाक्षी टेम्पल या तमिलनाडु की बृहदेश्वर टेम्पल बनाने वाले लोग, तब तो आईआईटी मद्रास वहां नहीं होगा ना। स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग, समुद्र की तट पे वो मंदिर है, आर्किटेक्ट, प्लानिंग, ये डिपार्टमेंट्स तो नहीं होंगे। कुछ तो ज्ञान परंपरा होगा कि इतना बृहद टेम्पल अभी भी है, सुंदर टेम्पल अभी भी है। ये सारा विषय को समझना है तो हम अपने भारतीय भाषा को ही महत्व देना पड़ेगा। और आज इसीलिए हम Bharatiya Bhasha Utsav कर रहे हैं। मैं उसको शुभेच्छा देता हूं और ये सफल होगा, मेरा पूरा विश्वास है।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।